एक्सफोलिएट मतलब ब्रश या एक विशेष क्रीम जैसे कुछ का उपयोग कर मृत कोशिकाओं को अपनी सतह से हटाना। होठों को सूखी और मृत त्वचा निकालने के लिए उसे एक्सफोलिएट करना बहुत ज़रूरी होता है। होठों पर जमा डेड स्किन को साफ न करने से वो काले होने लगते हैं, जो देखने में काफ़ी भद्दा लगता है। एक्सफोलिएशन करने से होठ न सिर्फ मुलायम होंगे बल्कि इससे उनका कालापन भी दूर होगा। नेचुरल स्क्रब से न सिर्फ होठ मुलायम होंगे बल्कि उनका कालापन भी दूर हो जाएगा। होठों को एक्सफोलिएट करने के लिए इन बातों का ध्यान रखें। एक्सफोलिएट करना अच्छी बात है, लेकिन स्क्रब का इस्तेमाल रोज़ाना न करें। आप हफ्ते में कम से कम दो बार स्क्रब करें। होठों पर ज़्यादा सख्ती से स्क्रब न करें, हल्के हाथों से स्क्रब करें। इसके लिए अपनी उंगलियों को सर्कुलर मोशन में होठों पर घुमाएं और उसके स्क्रब को टिश्यू पेपर से साफ कर लें। स्क्रबिंग के बाद होठों पर मॉइस्चराइजर ज़रूर लगाएं। आप चाहें तो इसके बजाय लिप बाम या पेट्रोलियम जेली भी लगा सकते हैं। दिन में हर रोज़ कम से कम आठ गिलास पानी ज़रूर पिए। पानी की कमी के कारण होठों की नमी खो जाती है, जिससे वो रूखे और काले होने लगते हैं। होठों पर मौसम का इफेक्ट ना हो, इसके लिए शरीर में विटामिन ई और बी कॉम्प्लेक्स की कमी ना होने दें। इसके लिए अपनी डाइट में हरी सब्जियां, दूध, घी, मक्खन, ताज़े फल और जूस शामिल करें। रात को सोने से पहले अपनी नाभि में देसी घी, सरसों का तेल या फिर नारियल का तेल लगाएं। होठ फटेंगे नहीं। खाने, नहाने या चेहरा धोने के बाद लिप बाम ज़रूर लगाएं। इसकी बजाय आप बटर या मलाई भी लगा सकते हैं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.